दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप व्हाट्सएप पर Two step verification को disable कैसे कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं Technical Abhiyendra. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपने अपने व्हाट्सएप पर Two step verification को इनेबल कर रखा है और अब आप किसी वजह से उसे disable करना चाहते हैं तो इसके लिए बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। आप लोग वीडियो के हर स्टेप को ध्यान से देखना। तो सबसे पहले आपको अपना व्हाट्सएप ऐप ओपन कर लेना है। जब आप इसे ओपन करेंगे तो आपको सबसे टॉप पे राइट साइड में थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर सेटिंग पे क्लिक करना है। इसके बाद में आपको अकाउंट पे क्लिक करना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर थर्ड नंबर ऑप्शन मिलता है Two step verification का, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, पहला है disable का, दूसरा है चेंज पिन का, तीसरा है ऐड ईमेल एड्रेस का। अगर आप इसे disable करना चाहते हैं तो आपको disable पे क्लिक करना होगा। अगर आपको अपनी पिन चेंज करना है तो आपको चेंज पिन पे क्लिक करना होगा। हम यहाँ पर अभी इसे disable करना चाहते हैं तो disable पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर disable पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो Two step verification enable था वो disable हो गया है। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अपने व्हाट्सएप पर Two step verification को इनेबल और disable कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपके मन में इस वीडियो से संबंधित कोई क्वेरी या कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको सबसे कम समय में बेहतर और सटीक जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल Technical Abhiyendra को Subscribe कर लें। फिर मिलते हैं एक न्यू टेक वीडियो के साथ। धन्यवाद।